आपके इस वीडियो में हम लोग अनदर नॉन प्रिंटिव सी ट्रिक डिसकस करेंगे जिसका नाम है सॉटेज जॉब फर्स्ट मैं लिए सॉटेज जॉब फर्स्ट का क्रेक्टरेट एरिया आपका बस्टाइम होता है और मोड आपका नॉन प्रिंटिव होगा मैंनी आपका FCFS में एक major drawback का FCFS से डिलिख ला कि कॉन्वाइफेक्ट कॉन्वाइफेक्ट में होता था कि FCFS में यदि कोई हाई बस्टाइम का प्रोसेस बिग्निंग में आ जाता है तो उससे लोग बस्टाइम वाले प्रोसेस को काफी लॉंग टाइम तक बेट करना पड़ता था तो मैंनी इस कोई एफेक्ट का जो प्रोग्लम था उसको सॉट आउट करने के लिए लाया गिया सॉटेज जाओ फस्ट इसका क्राइटेरिया होगा बस्टाइब लेखिया हमारे कोई कोई सिक्स प्रोसेस है P1, P2, P3, P4, P5, P6 सब का अराइबन टाइम में 0, 1, 2, 3, 4, P5 पर रिस्पेक्टिबली सारे प्रोसेस आए है रेडिक्व में सबसे एकॉर्डिन टू सीडुलिंग क्राइटेरिया सबसे लो बस्टाइम का प्रोसेस है आपका P4, तो इसमें SJF में क्या होगा वैसा प्रोसेस जिसका बस्टाइम कम होगा पहले उसको हम लोग सिडुल क तो इसको सिडुल करते हैं हम लोग प्रोसेस को तो अब देखेंगे जीरो टाइम से स्टाट करेंगे तो लो बस्टाइम का प्रोसेस हमारा P4 है बट उसका अराइवर टाइम 3 है और आप लोग को बताये हैं सिपीव सिडुलिंग क्राइटेरिया में मैक्सिमम इूटिलाइ आपका बेस्तार नहीं है Cu जितने ज्याधा वीजी होगा उटना ज्याधा फूर्पूट आपका इंक्रीज करेगा तो हम लोगसे पिज इडल नहीं करके पहलाका जीरो टाइम पर Geekान पर मक्रोसेसे संटो टेंगे नौन प्रिम्टिव में आपका जितना प्रोसेस का बर्स टाइम होता है उतने टाइम करिए प्रोसेस को सिडूल करते हैं तो 0 से 9 आपका P1 सिडूल होगा P1 gets executed 9 तक सारा प्रोसेस रेडिक्यू में आ गया है P2, P3, P4, P5, P6 अब हम लोग सिडूल करेंगे जिसका बर्स टाइम कम है तो सबसे कम बर्स टाइम किसका है P4 का तो P4 को सिडूल करेंगे for how much unit of time 1 because इसका BT कितना है 1 है तो 9 और 1, 10, 10 तक कौन चलेगा P4, P1, P4 executed अब P4 के बाद सबसे लो BT का प्रोसेस है आपका P5 इसका BT 2 है तो 2 unit के लिए चलेगा P5, 10 to 12, P5, P5 gets executed अब इसके बाद सबसे लो बर्स टाइम का प्रोसेस है आपका P2, 3 है इसका 4 है और 5 है 3, 4, 5 तो सबसे लो BT का प्रोसेस है P2, 12 और 3, 15, P2, P2 gets executed अब है आपका प्रोसेस P3 and P6, तो P3 का BT 4 है, P6 का 5 है तो लो BT का प्रोसेस P3 होगा, 15, 4, 19, P3 gets executed अब लास्ट प्रोसेस बचा हमारा P6, P6 का 5 है BT, 19 और 5, 24 all the process gets scheduled, सारा प्रोसेस हमारा स्टिट हो चुका है completion time निकालेंगे, completion time of P1 is 9, completion time of P2, P2, 15 15, completion time of P3 is 19, completion time of P4, P4 is 10, 10 to a complete correct, completion time of P5 is 12 and completion time of P6 is 24, 24. अब निकालाच आउयम करो तुण रावरावरां थाया आपको t8 equal to ct minus 80, completion time minus arrival time. So, completion time of p1 is 9, arrival time is 0. 9 minus 0, 9. Completion time of p2 is 15 and arrival time is 1. So, 14. P3, 19 minus 2, 17. 10 minus 3, 7. 12 minus 4, 8 24 minus 5, 19 एक तरणारूद time होकिया, निकालते हैं बत्लिंग time W t equal to T at minus b t तरणारूद time minus burst time तरणारूद time of p1 is 9 and burst time is also 9 9 minus 9 is 0 तरणारूद time of p2 is 14 and burst time is 3 14 minus 3, 11 turn around time of P3 is 17 and burst time is 4, 13 turn around time of P4 is 7 and burst time is 1 7 minus 1, 6 8 minus 2, also 6 19 minus 5, 14 तो यह सब यह आपका था सॉटेश जो फर्स्ट जिसका मोड आपका नॉन प्रिंटिव होगा और क्राइटेजिया आपका बस टाइम होगा थेक्क्यू